ओके, ध्यान दीजिएगा, हम लोग आज का क्लास चालू करेंगे, रिवीजन करेंगे सबसे पहले मनीनेस ऑफ ऑप्शन का, ठीक है। ऑप्शन का मनीनेस क्या होता है ये समझेंगे। तो जैसे अगर हम लोग बात करते हैं एक कॉल ऑप्शन का, ठीक है, कॉल ऑप्शन का, तो कॉल ऑप्शन का अगर मान लीजिए स्ट्राइक प्राइस है 800, 800 का स्ट्राइक प्राइस है, ठीक है। अब स्पॉट मान लो चल रहा है 600, इसका मतलब क्या है, ऊपर जाने से डिफरेंस आएगा। किसके ऊपर जाने से डिफरेंस आएगा? 800 के ऊपर। तो अभी शेयर प्राइस कितना चल रहा है, 600। अगर आज एक्सरसाइज होता है ये, अगर आज एक्सरसाइज होगा तो कितना रुपया मिलेगा? ऑप्शन अगर आज एक्सरसाइज होगा तो लैप्स हो जाएगा ना, क्योंकि आज तो ये एक तरीके से क्या 800 के ऊपर जाने से डिफरेंस आएगा, लेकिन आज का जो शेयर प्राइस है कितना है, 600। तो इसको हम लोग बोलते हैं out of the money, out of the money. अब एक चीज समझना, आउट ऑफ द मनी में भी लेवल्स होता है। अगर मैं बोलता हूँ 400, जैसे मान लो अपना एक्सपायरी है 10 डेज, ठीक है, एक्सपायरी है अपना 10 डेज। अब एक चीज सोचो कि क्या प्रोबेबिलिटी है कि 400 का जो शेयर प्राइस है वो आने वाला 10 ट्रेडिंग डेज में 800 के ऊपर चला जाएगा। बहुत कम। 10 ट्रेडिंग सेशन में कौन सा शेयर है जो डबल हो जाता है? समझा मेरा बात को? तो बोलने का मतलब ये है, ये हो गया आउट ऑफ द मनी, ये हो गया बहुत जोर आउट ऑफ द मनी, ये हो गया बहुत जोर out of the money. Out of the money में भी लेवल समझो कि भाई आपका जो शेयर है वो इन द मनी जाएगा या फिर एक्सरसाइज होने पे आपको पॉजिटिव पे ऑफ मिलेगा, इसका क्या प्रोबेबिलिटी है। यही अगर मैं बोलता हूं स्पॉट मेरा चल रहा है 800, तो स्पॉट अगर मेरा 800 चल रहा है इसका मतलब क्या है? स्पॉट अगर मेरा 800 चल रहा है इसका मतलब क्या है? स्पॉट अगर मेरा 800 चल रहा है इसका मतलब क्या है? 800 के ऊपर जाने से पे ऑफ चालू, 800 के ऊपर जाने से पे ऑफ चालू, राइट। तो ये वाला मेरे फेवर में मूव करेगा, इसका प्रोबेबिलिटी ज्यादा है कंपेयर टू 600, एंड 600 वाला मेरा फेवर में मूव करेगा, इसका प्रोबेबिलिटी ज्यादा है कंपेयर टू 400, समझा? तो एट द मनी वाला जो है इसको हम लोग 800 वाले को हम लोग बोलते हैं at the money. At the money का मतलब क्या होता है? जब strike is equal to spot, strike is equal to spot, तो हम लोग बोलेंगे एट द मनी। यही अगर मान लो, यही अगर मान लो अपने इसको 1000 कर देते हैं, तो 1000 वाला अगर आज एक्सरसाइज होता है, सब लोग को चैट बॉक्स में लिख दो, सबको समझ में आ रहा है नहीं यहाँ तक, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, साउंड ऑडियो वीडियो, ठीक है। आठ सौ, आठ सौ, आठ सौ के ऊपर जाने से डिफरेंस आएगा। आज के दिन पे शेयर प्राइस कितना चल रहा है, 1000, तो डिफरेंस कितने का है? डिफरेंस कितने का है? 200 का डिफरेंस है। अगर आज एक्सरसाइज करेंगे तो कितना रुपया मिलेगा? 200। इसको हम लोग बोलते हैं इन द मनी।
यही अगर मान लो 1500 है, यही अगर मान लो 1500 है, तो ये भी तो इन द मनी हुआ, ऊपर जाने से डिफरेंस आएगा। तो आज अगर एक्सरसाइज करेंगे तो कितना मिलेगा, 700। लेकिन ये हो गया इन द मनी, ये हो गया बहुत जोर इन द मनी। एंड जो चीज बहुत जोर इन द मनी होता है वो पूरा शेयर की तरह ही बिहेव करता है, क्योंकि एक चीज समझो, ये पूरा शेयर की तरह ही बिहेव करेगा, समझा? हाँ, अब एक चीज समझना, अब एक चीज समझना, मैं बोलता हूँ के अपने को दिया हुआ है 500, स्पॉट अपना चल रहा है 502। यहाँ पर क्या है ना, बहुत ज्यादा वोलेटिलिटी रहेगा, यहाँ पर बहुत ज्यादा वोलेटिलिटी रहेगा। क्यों वोलेटिलिटी रहेगा? कि भाई ये 500 के ऊपर जाएगा कि 500 के नीचे जाएगा मैच्योरिटी पे, इसका बहुत ज्यादा अनप्रिडिक्टेबिलिटी है कंपेयर टू यही अगर मैं बोलता हूँ 200 या फिर मैं बोलता हूँ 1200। तुम चीज समझो, 1200 वाला तो इन द मनी है, बहुत जोर इन द मनी है। अरे ये तो एक्सरसाइज होना ही है, अनलेस एंड अनटिल बहुत कोई बहुत जोर का कुछ हो जाए, ये वाला तो एक्सरसाइज होगा ही होगा, क्योंकि 500 का स्ट्राइक है, 500 का स्ट्राइक है, ठीक है, 500 का स्ट्राइक है और प्राइस कितना चल रहा है 1200। स्ट्राइक है 500 का और, अ, प्राइस कितना चल रहा है 1200 का, तो 700 का गैपिंग है। तो भाई ये वाला तो एक्सरसाइज होगा ही होगा, तो it is as equivalent as share. समझा मैं क्या बोल रहा हूँ? हाँ ठीक है, तो in the money out of the money clear है। अब एक बार पुट से देख लो, यही अगर मान लो अपना पुट में अपने को दिया हुआ है 500, ठीक है, स्पॉट का लेवल्स देख लो, स्पॉट का लेवल चल रहा है 250, बहुत जोर इन द मनी, नीचे जाने से डिफरेंस आएगा। तो आज अगर एक्सरसाइज करेंगे तो कितने का पे ऑफ, 250 इन द मनी हो गया। यही अगर मान लो 500 है तो इसका मतलब क्या है, एट द मनी, ठीक है। यही अगर 700 है तो इसका मतलब क्या है, आउट ऑफ द मनी, ठीक है। अब मैं कुछ एनालिसिस आपको दिखाता हूँ, कुछ एनालिसिस आपको दिखाता हूँ, ठीक है। ऑप्शन का जो प्रीमियम होता है, ऑप्शन का जो प्रीमियम होता है उसमें दो पार्ट होता है, एक होता है आपका इंट्रिंसिक वैल्यू और एक होता है आपका टाइम वैल्यू। इंट्रिंसिक वैल्यू का मतलब क्या है, आज अगर एक्सेस करेंगे तो कितना मिलेगा। टाइम वैल्यू का मतलब क्या है, वोलैटिलिटी का प्रीमियम। टाइम वैल्यू का मतलब होता है कि भाई ऑप्शन मेरे फेवर में मूव करेगा in the coming time period. Option मेरे फेवर में मूव नहीं करके अगेंस्ट में भी मूव कर सकता है, तो करे, डरते थोड़ी है। ऑप्शन में सबसे बड़ा एडवांटेज क्या है, टाइम वैल्यू क्या होता है, वोलैटिलिटी प्रीमियम क्या होता है कि भाई अगर मार्केट बहुत ज्यादा वोलेटाइल हो जाएगा तो सिचुएशन मेरे फेवर में मूव कर सकता है, उस चीज का प्रीमियम। अगर मेरे अगेंस्ट में मूव किया तो मेरे को डर तो है ही नहीं। क्यों डर नहीं है? Because my loss is limited when I am buying the option, but my profit is unlimited when I am buying the option. My profit is limited when I am selling the option and my loss is unlimited when I am selling the option. मैं बोलने का मतलब ये है कि भाई अगर वोलैटिलिटी बढ़ जाता है मार्केट में, तूफान आ जाता है, तो मेरे को तो बढ़िया ही है ना, क्योंकि अगर एकदम ऊपर जाएगा, अगर एकदम नीचे जाएगा तो मेरा तो लॉस तो लिमिटेड है। मान लो कॉल बाय किए, मार्केट बहुत जोर नीचे चला गया तो जाए, मेरा तो लॉस तो लिमिटेड है, loss is limited to the premium that I have paid.
ठीक है, इसलिए टाइम वैल्यू हो गया। फॉर Example ऑप्शन का प्रीमियम मान लो 50 है, ठीक है, और अगर आज एक्सरसाइज करेगा तो 30 मिलता है, तो मेरा टाइम वैल्यू कितना हो गया, 20 रुपया। ये जो हम सामने वालों को दे रहे हैं इसका मतलब क्या है कि भाई ऑप्शन मेरे फेवर में मूव करेगा, इसका हक का प्रीमियम रखो, क्योंकि अगर बहुत जोर मेरे अगेंस्ट में चला गया तो भी कोई दिक्कत नहीं है, मैं loss is limited to the premium that I paid, ठीक है ना। तो ऑप्शन प्रीमियम का दो पार्ट होता है, इंट्रिंसिक वैल्यू मतलब अगर आज एक्सरसाइज करेंगे तो कितना मिलेगा, एंड टाइम वैल्यू मतलब वोलेटिलिटी प्रीमियम, ठीक है। अब एक बात बताना, आउट ऑफ द मनी में इंट्रिंसिक वैल्यू क्या होगा? Out of the money options का इंट्रिंसिक वैल्यू क्या होगा? चैट बॉक्स में सब लोग बताएंगे। आउट ऑफ द मनी में इंट्रिंसिक वैल्यू क्या होगा? जीरो। क्यों जीरो? क्योंकि अगर आज एक्सरसाइज करेंगे तो कुछ नहीं मिलेगा। तो ऑप्शन प्रीमियम जो भी है वो क्या है, खाली टाइम वैल्यू है। इसलिए मैंने आपको एक क्वेश्चन रेज किया था, आपको 5 रुपया में हवा मिल रहा है और 10 रुपया में चिप्स और हवा मिल रहा है, तो आप क्या खरीदेंगे? 10 रुपया में चिप्स और हवा। लेकिन आधा लोग क्या गलती करते हैं, वो लोग खाली हवा खरीदते हैं, क्योंकि भाई हवा मतलब क्या, टाइम वैल्यू, एंड चिप्स मतलब क्या, इंट्रिंसिक वैल्यू। तुम चिप्स का पैकेट को फाड़ा, तुमको कुछ नहीं मिला उसमें, मतलब क्या, खाली हवा है, टाइम वैल्यू है। क्योंकि अगर आज एक्सेस करेगा तो उसका कोई भी वैल्यू नहीं है, ठीक है। सबसे ज्यादा जो वोलेटिलिटी होगा वो एट द मनी ऑप्शन में होगा। किसमें होगा? एट द मनी ऑप्शन में होगा, ठीक है। अब एक आज हम लोग बेसिक देखेंगे, हेडिंग लगाना, portfolio construction. Portfolio construction, portfolio construction ध्यान दो। अब मेरे बात सुनो, मेरा बात ध्यान सुनो, ठीक है, मेरा बात ध्यान सुनो। देखो portfolio Construction का क्या मतलब है, एकदम पूरा ध्यान से मेरा बात को सुनना, ठीक है। क्लास को अगर अच्छे से फॉलो करेगा, ठीक है, तो नवंबर एंड तक हम लोग सिलेबस खत्म करेंगे जो मैंने प्रॉमिस किया। और घर पे देखने वाला काम तुम लोग का है, वो, वो तुम लोग मेरे पे मत देना, ठीक है। क्लास को अच्छे से करना पड़ेगा, लेकिन ध्यान से सुनो मैं क्या बोल रहा हूँ, ठीक है। Portfolio construction, call buy, right to buy, right to buy asset in future time period at a specified price. अगर मेरा मन होगा तो, तो शेयर बाय करने के लिए क्या लगेगा, पैसा। तो अपने दो पोर्टफोलियो बना रहे, एक कॉल का और एक पुट का। तो कॉल मतलब क्या, राइट टू बाय। तो राइट टू बाय तो क्या चीज में बाय होगा, मुंह से थोड़ी बाय होगा, किससे बाय होगा, पैसा से। तो कॉल वाले पोर्टफोलियो में अपने क्या करेंगे, एक कॉल रखेंगे और अपने कैश रखेंगे। फ्यूचर में जो कैश चाहिए उसका प्रेजेंट वैल्यू रखेंगे, समझ में आया? फ्यूचर में जो कैश चाहिए उसका प्रेजेंट वैल्यू रखेंगे, ठीक है। इसको बोलते हैं कवर्ड कॉल। कवर्ड कॉल का मतलब क्या है, तुम कॉल ऑप्शन जो बाय किया है ना, पीछे तुम्हारे पास पैसा का बैकिंग है बोल के तुम कॉल ऑप्शन बाय किया है कि भाई मैं जो बोल रहा हूं कि मैं तुमसे ये शेयर इतना इतना समय बाद इतना मैं खरीदूंगा, मतलब मैं खरीदूंगा, और खरीदने के लिए क्या चाहिए होगा, पैसा। फ्यूचर में चाहिए होगा उसका प्रेजेंट वैल्यू, उसको बोलते हैं कवर्ड कॉल, ठीक है। एक और समझ लेना, शेयर, शेयर मतलब क्या, अब जैसे मान लो पुट, पुट मतलब क्या, right to sell, right to sell क्या, शेयर। तो सेल करने के लिए शेयर होना भी तो चाहिए ना, सेल करने के लिए शेयर होना भी तो चाहिए ना। अगर तुम पुट बाय किया इसका मतलब क्या, अगर मेरा मन होगा तो हम तुमको इतना दाम में बेचेंगे, नहीं तो नहीं बेचेंगे। तो क्या चीज बेचेंगे, शेयर बेचेंगे ना, तो शेयर तो होना चाहिए। और एक जो पोर्टफोलियो बना रहे हैं उसमें हम लोग रख रहे हैं पुट और शेयर।
और एक जो portfolio बना रहे हैं उसमें हम लोग रख रहे हैं Put और शेयर, ठीक है, ध्यान देना। तो मैंने एक portfolio बनाया जिसमें मैंने रखा C plus and present value of strike. क्यों प्रेजेंट वैल्यू ऑफ स्ट्राइक? क्यों प्रेजेंट वैल्यू ऑफ स्ट्राइक? क्योंकि फ्यूचर में कितना रुपए देना पड़ेगा, स्ट्राइक प्राइस। अरे शेयर का दाम ऊपर नीचे कुछ भी हो, कॉल बाय किए इसका मतलब क्या है, जो भी ट्रांजैक्शन होगा वो किस पे होगा, स्ट्राइक प्राइस पे होगा। दूसरा जो portfolio है उसमें मैंने रखा एक Put ऑप्शन और मैंने रखा एक शेयर, ठीक है, एक Put ऑप्शन और मैंने रखा एक शेयर, ठीक है। अब यहाँ पर साइड में भाई देख लो, कॉल ऑप्शन का जो पे ऑफ होता है ना वो कुछ ऐसा होता है, max of S T minus K comma zero, क्योंकि अगर शेयर प्राइस स्ट्राइक प्राइस के ऊपर है तो ही एक्सरसाइज होगा, नहीं तो लैप्स। लैप्स के केस में मेरा पे ऑफ क्या हो जाएगा, जीरो। Put में क्या होता है, max of K minus S T comma zero, क्यों, अगर नीचे जाएगा तो डिफरेंस आएगा, ऊपर जाने से लैप्स, ठीक है। अब यहाँ पर ध्यान देना, यहाँ पर पहले कॉपी कर लीजिए, यहाँ तक पहले कॉपी कर लीजिए। काशवी आपने बैकअप देखा बेटा? यूट्यूब पे हमारे वीडियोस डाले हुए हैं, प्लेलिस्ट वाले सेक्शन में जाना, न्यूएस्ट एडिट में जाना, ठीक है, वेरी गुड। अगर आपने देख लिया तो बहुत अच्छी बात है। ध्यान दीजिएगा, ठीक है, ये वाला हो गया ना, ध्यान दीजिएगा। अब मैच्योरिटी पे बात करते हैं, ठीक है, मैच्योरिटी पे। तो मैच्योरिटी पे जो portfolio ए है उसमें क्या हो जाएगा, max of S T minus K comma zero plus S T, sorry sorry plus K, क्योंकि अपने क्या किए थे, प्रेजेंट वैल्यू ऑफ स्ट्राइक रखे थे, वो अक्यूमुलेट होके क्या हो जाएगा, स्ट्राइक प्राइस। वो अक्यूमुलेट होके क्या हो जाएगा, स्ट्राइक प्राइस। के को अगर घुसा देंगे तो क्या होगा, max of S T comma K, ठीक है, max of S T comma K. B में देखो, max of K minus S T comma zero plus में क्या आ जाएगा, एस टी। अब इसको ध्यान देना, तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, मैक्स ऑफ, जल्दी बताओ, max of K comma S T, दोनों का पे ऑफ सेम है, दो portfolio बनाए दोनों का पे ऑफ सेम है। अगर दो portfolio का मैच्योरिटी वैल्यू सेम है तो लॉ ऑफ वन प्राइस क्या बोलता है, दोनों का प्रेजेंट वैल्यू भी सेम होगा। लिखो law of one price, law of one price, If two portfolios have, if two portfolios have the same payoff at maturity, then their present values will also be same. If two portfolios have the same payoff at maturity, then their present values will also be same. ठीक है, अब प्रेजेंट वैल्यू निकालते हैं दोनों का। तो प्रेजेंट वैल्यू अपना जैसे क्या आएगा, ध्यान देना, एक आएगा सी जीरो, सी जीरो का मतलब क्या है, कॉल ऑप्शन का प्राइस। ये वाला लाइन कॉपी हो गया। If two portfolios have the same payoff at maturity, then their present values will also be same. ये वाला कॉपी हो गया सबका। अब इधर ध्यान देना, तो C zero plus plus K E to the power minus delta T, एक मिनट रुको, यही होगा ना। अरे मैच्योरिटी पे अपने को स्ट्राइक प्राइस चाहिए, तो उसका प्रेजेंट वैल्यू क्या होगा, K E to the power minus delta T. और अपना कॉल ऑप्शन का दाम क्या है, सी जीरो। मैच्योरिटी पे जाके वो max of S T minus K comma zero हो रहा है ना, लेकिन आज प्रीमियम कितना पे किया, C zero. This is equal to what, T zero plus S zero. Clear है? अपना टाइमलाइन अपने ले रहे हैं, ये देखो ये जीरो है और ये कैपिटल टी है, देखो ना यहाँ पर लिए ना, कैपिटल एस टी ले रहे हैं, ठीक है। तो ये हो गया अपना, इसको बोलते हैं अपने पुट कॉल पैरिटी, इसको बोलते हैं अपने पुट कॉल पैरिटी, इसको बोलते हैं अपने पुट कॉल पैरिटी। अब इसमें देखो तीन चीज पता है तो चौथा चीज निकाल सकते हैं। हाँ, कॉल और पुट का पता है और स्ट्राइक पता है तो शेयर प्राइस निकाल सकता है। वैसे अगर सब कुछ पता है, पुट नहीं पता है तो पुट निकाल सकता है, कॉल का निकाल लिया तो फिर पुट का भी निकाल सकता है, बाकी सब चीज डाल के। इसको बोलते हैं पुट कॉल पैरिटी, लिख दो। But this is valid, but this is valid only for non-dividend paying shares. In case if shares are dividend paying, then we need to make adjustments. ठीक है, अब ध्यान दीजिएगा, ये Put Call parity सबको समझ में आया ना, पक्का? हाँ ठीक है, ध्यान दीजिएगा, ये वाला हो गया, हाँ क्लियर है? एक पहले रिवीजन देख लो। ये मान लो ऐसा है, ठीक है, हाँ, और अगर मान लो मैंने ये बनाया है, ये कौन सा स्ट्रेटेजी है बता दोगे तो मान जाऊंगा। क्या क्या किया है यहाँ पर बताओ। यहां पर हमने चार चीज किया है। यहां पर हमने किया है सी माइनस और पी माइनस, ठीक है। यहां पर हमने किया एक्स एम, यहां पर हमने किया है, ठीक है। देखो दोनों का at the money, at the money है, मान लो ये अपना स्ट्राइक है, ठीक है। एट द मनी का दोनों का कॉल और पुट बेच दिया, ठीक है। एट द मनी पे दोनों कॉल और पुट बेच दिया तो प्रीमियम खाया है ना। अब इसको फिर क्या है, मेरे प्रीमियम खाया है बट मेरे को डर लग रहा है कहीं बहुत ज्यादा एक तरफा मूवमेंट ना हो जाए, कहीं बहुत ज्यादा अगर एक तरफा मूवमेंट हो गया तो मेरे को नुकसान होगा। फॉर Example कॉल और पुट दोनों बेचा और प्रीमियम कलेक्ट किया पांच सौ रुपया, तो मैं ऊपर नीचे पांच सौ के लिए कवर्ड हूं। फॉर Example अपना चल रहा मान लो पांच हजार, तो पांच हजार पे कॉल पुट दोनों बेच दिया, तो चार हजार पांच सौ से लेके साढ़े पांच हजार तक I am covered. But मेरे को डर किस चीज का लग रहा है, साढ़े पांच हजार के ऊपर चला गया तो, साढ़े चार हजार के नीचे चला गया तो, तो मैंने कवर कर लिया है। तो इस पॉइंट पे मैंने क्या किया है, इस पॉइंट पे मैंने क्या किया, देखो ध्यान देना, शेयर प्राइस बढ़ने से अपना ग्राफ नीचे आ रहा है, शेयर प्राइस बढ़ने से अगर अपना ग्राफ नीचे आ रहा है इसका मतलब कॉल बेचा है, क्योंकि ऊपर जाने से डिफरेंस जा रहा है। इसको रोका कहां पर, यहां पर एक सी प्लस करके, ठीक है। यहां पर अगर एक सी प्लस के, अब क्या होगा, जैसे मान लो ये साढ़े पांच हजार है ना, तो तुम साढ़े पांच हजार का कॉल बाय कर लिया। अब अगर मान लो फाइव फाइव जीरो वन होगा तो क्या होगा, इससे एक रुपया आएगा और पुराने वाले से एक रुपया जाएगा, तो नलीफाई। तो अपना लॉस इज लिमिटेड, अपने कॉल बेच के अगर खरीदे हैं आगे का भाव में, इसका मतलब लॉस इज लिमिटेड। और यहां पर क्या किया होगा गेस करो, यहां पर एक पी प्लस किया होगा। ये ग्राफ समझना बहुत जरूरी है, ग्राफ आप लोग नहीं समझेंगे तो आप लोग को दिक्कत होगा। चीज समझो, at the money, at the money का अगर कॉल बेचा है तो प्रीमियम आया होगा मान लो तीन सौ रुपया, ठीक है, मान लेते हैं। और अगर तुम out of the money, out of the money का कॉल खरीदा है तो प्रीमियम कम लगा होगा ना। अरे प्रीमियम सबसे ज्यादा किसका होगा, नोट में लिखो, ये ग्राफ बनाओ पहले, पहले ये ग्राफ बनाओ। यहां पर बेसिकली माइंडसेट क्या है ध्यान से समझना। यहां पर माइंडसेट है low volatility but still protected in case of high volatility. पैसा कौन सा रीजन में आएगा, पैसा तो इसी रीजन में बनेगा ना अपना, पैसा तो अपना यही वाला रीजन में बन रहा है। ये वाला रीजन में क्या, जब बहुत ज्यादा मूवमेंट नहीं होगा, क्योंकि एट द मनी पे क्या किया, कॉल और पुट दोनों सेल कर दिया है। अब बहुत ज्यादा एक तरफा मूवमेंट हो जाएगा तो नुकसान है ना, इसीलिए कवर कर लिया है, इसीलिए कवर कर लिया है, ठीक है। सर प्रीमियम पे कर रहे हैं तो सी जीरो पी जीरो नेगेटिव क्यों नहीं है? ये कॉस्ट के हिसाब से हो रहा है ना, नेगेटिव क्यों होगा, वैसे नहीं सोचते हैं। ये मैंने कॉल बाय किया है, जो एसेट की तरह सोचो, कॉल का पैसा देके खरीदे है ना, तो ये होगा ना। और मेरे पास इतना कैश रखा है, कैश कहां से आया ये छोड़ दो, कैश रखा है, और यहाँ पर पी जीरो है और यहाँ पर एस जीरो है। एक शेयर है मेरे पोर्टफोलियो में और, अ, एक पुट ऑप्शन है, तो पैसा देके खरीदे है ना, उसका तो मार्केट में इतना वैल्यू है आज के दिन पे, तो माइनस क्यों होगा, ठीक है। आएगा, धीरे धीरे आएगा, ऐसे नहीं आएगा, ठीक है। देखो मैं तुम लोग को दिखाता हूँ एक चीज, एक मिनट रुको।
एक मिनट रुको। ठीक है, अब इधर ध्यान देना, सबको ये दिख रहा है ना। अब यहाँ पर बिल्डर पे आते हैं, जैसे मान लो बैंक निफ्टी का बात करते हैं, ठीक है। बैंक निफ्टी स्पॉट चल रहा है अपना 51,000, ठीक है। तो मैं क्या करता हूँ, सबसे पहले अपने ऑप्शन में आते हैं, अ, अपने लेते हैं मंथ एंड का एक्सपायरी, ठीक है। अभी जो मंथ चल रहा है उसका मंथ एंड का एक्सपायरी लेते हैं। तो एट द मनी मतलब 51,000 हो गया, ठीक है। तो ये 51,000 पे मैं गया, 51,000 का कॉल मैंने सेल करना है, सेल करना है, ठीक है। 51,000 का कॉल मैंने सेल करना है, ये मैंने एक एड पोजीशन किया, ठीक है। फिर अपने को क्या करना है, सेम ही चीज, अ, 51,000 का पुट सेल करना है, ये मैंने एड पोजीशन किया, ठीक है। इसको बोलते हैं शॉर्ट स्ट्रैडल। अगर एट द मनी होता है इसको बोलते हैं शॉर्ट स्ट्रैडल। देखो इसका ऐसा दिखता है पे ऑफ। अब तुम एक बात समझो, मेरे को यहाँ पर डर किस चीज का लग रहा है, ये देखो यहाँ पर मान लेते हैं अगर शेयर प्राइस, अगर जो बैंक निफ्टी का जो इंडेक्स है वो पांच हजार छह हजार पॉइंट सेट कर देता है, ठीक है, एक महीना में हो ही सकता है 10% गिर जाए, बैंक में कोई बहुत बड़ा न्यूज आ गया, ठीक है, कोई बहुत बड़ा घोटाला आ गया, people lose confidence in the banks, तो बैंकिंग सिस्टम हिल जाएगा। तो इस केस में क्या है, देखो नुकसान तो जा ही जा रहा है, तो ये नुकसान को तो कवर करना पड़ेगा ना, इसीलिए मैंने क्या किया, आप ध्यान देना, टोटल में मैंने देखो यहाँ पर मैंने कितना प्रीमियम खाया, 550 एंड 990, मतलब 1500 का प्रीमियम खाए है ना, मतलब 51,000 के ऊपर नीचे 1500 मैं कवर्ड हूँ, 51,000 के 1500 ऊपर नीचे मैं कवर्ड हूँ, तो 51,000 में मैं ऐड करता हूँ कितना, 1500 ऐड करता हूँ, तो कितना होता है, हाँ 52,500। तो मैं 52,500 is what out of the money call, क्योंकि स्पॉट कितना चल रहा है 51, 52,500 के ऊपर जाने से डिफरेंस आएगा। तो मैं क्या करता हूं ऑप्शन में 52,500, 52,500 का मैं कॉल बाय एट पोजीशन, ठीक है। अब 51,000 के नीचे आइए, 1500 कितना होता है 49,500, ठीक है। तो मैं यहां पर गया 49,500 का पुट, ठीक है, बाय मैं एट पोजीशन करता हूं, समझा। अब देखो इसमें ट्रेड देखो ऐसा बन गया जो मैंने बनाया। अब क्या हुआ, टोटल में मेरा प्रीमियम मैंने खाया कितना 1500 और मैंने लगाया कितना 500, तो नेट नेट कितना रुपए का प्रीमियम खाया 1000, मतलब ऊपर नीचे 1000 में कवर्ड हूं। But for example I am not covered after 52,000, I am not covered after 52,000 up to how much? 52,500, because net net 500 का प्रीमियम चला गया ना। देखो यही सेम ग्राफ जो मैंने बनाया, देखो, and my loss is limited to 500 and कितना का लॉट है, 15 का लॉट है ना, तो साढ़े सात हजार का देखो इसमें मैक्सिमम मेरा नुकसान आएगा। ये रहा, वो थोड़ा, थोड़ा बहुत वो मैंने एग्जैक्ट फिगर्स नहीं लिए, तो 7,000 के आसपास का इसमें मैक्सिमम नुकसान आ रहा है। बहुत सिंपल है ना भाई, मैं तो अपने लॉस को कवर करूंगा because I am expecting the market to be within what, fifty, 50 से लेके 52 के बीच में। अगर मार्केट 50 से लेके 52 के बीच में रहता है, for example if the market is 51, तो मैं कितना रुपया बना रहा हूं, 1000 रुपया बना रहा हूं, 1000 इंटू पंद्रह, पंद्रह हजार बनेगा। देखो ये रहा, मोटा मोटी 15,000 बन रहा है, यही है, समझा। तो ऐसे करके बहुत सारे स्ट्रेटेजीज हो सकते हैं इसमें। क्लियर है? देख लो इसको।
कॉल और पुट में जिसने लगा रखे हैं उसको मतलब लॉस को मिनिमाइज करने के लिए।
हाँ, जो बेच रखा है ना, क्योंकि लॉस तो कुछ भी हो सकता है, ठीक है। अब देखो ये जो नीचे है ना, Delta Theta Gamma Vega, आज हम लोग ये सारा चीज करेंगे, ठीक है। ये ला बना लिया ना, ठीक है, कोई दिक्कत, ये तो तुम लोग और भी प्रैक्टिस कर सकते हो। आओ अब हेडिंग लगाना Greeks, option Greeks, option Greeks, ध्यान देना, ये है ऑप्शन का प्राइस। अब ऑप्शन का प्राइस पे क्या-क्या चीज है जो एक्ट करता है, ऑप्शन के प्राइस पे क्या-क्या चीज से इंपैक्ट आता है। एक तो सबसे पहले जिस चीज से इंपैक्ट आएगा उसको हम लोग बोलते हैं शेयर प्राइस, क्योंकि शेयर प्राइस अगर ऊपर नीचे करेगा तो ऑप्शन के प्राइस पे भी चेंज आएगा। Option is a volatility game, option is a volatility game, volatility premium था ना, तो ऑप्शन इंपैक्ट होता है सिग्मा से, ठीक है। सिग्मा मतलब क्या, शेयर प्राइस का वोलेटिलिटी। सिग्मा मतलब क्या, शेयर प्राइस का वोलेटिलिटी, ठीक है। ऑप्शन जो है वो इंपैक्ट होता है हम लोग का इंटरेस्ट रेट से, हम लोग का इंटरेस्ट रेट से। अरे ऑब्वियस सा बात है ना, ऑप्शन, ऑप्शन क्या है पहले ये सोचो। ऑप्शन है हम तुमसे इतना टाइम बाद इतना में खरीदेगा, तो फ्यूचर का कॉन्ट्रैक्ट है ना, हम तुमसे इतना टाइम बाद इतना में खरीदेगा अगर मेरा इच्छा होगा तो, ठीक है। और क्या चीज से ऑप्शन का दाम इंपैक्ट होगा बताओ, सोच के देखो। Time period, time period, time period क्यों time period? Option is a जो बोलते हैं ना टाइम, टाइम वैल्यू, टाइम वैल्यू जो होता है इंट्रिंसिक वैल्यू और टाइम वैल्यू। 5 दिन का ट्रेडिंग सेशन बाकी है, तो 5 दिन में ऑप्शन मेरे फेवर में मूव करेगा, इसका प्रोबेबिलिटी कम है। 50 दिन में ऑप्शन मेरे फेवर में मूव करेगा, इसका प्रोबेबिलिटी ज्यादा है। तो अगर टाइम पीरियड ज्यादा तो टाइम वैल्यू भी ज्यादा, वोलेटिलिटी प्रीमियम ज्यादा। यही अगर टाइम पीरियड कम तो वोलेटिलिटी प्रीमियम कम। मैंने आप लोग को ये चीज दिखाया था कि मान लो अगर अपने, अ, नेक्स्ट वीक का एक्सपायरी करते हैं, फॉर Example अराउंड, सत्रह तारीख के आसपास का अगर अपने एक्सपायरी करते हैं कंपेयर टू अगर अगला महीने का एक्सपायरी करेंगे तो अगला महीना वाले का सेम ही स्ट्राइक प्राइस का दाम ज्यादा होगा, क्योंकि उस केस में अपने को वोलेटिलिटी प्रीमियम ज्यादा है ना, क्योंकि ऑप्शन मेरे फेवर में मूव करेगा एक लंबा टाइम पीरियड में, इसका प्रोबेबिलिटी ज्यादा है। एंड विद टाइम ऑप्शन में एक फीचर होता है जिसको हम लोग बोलते हैं टाइम डीके, टाइम डीके बोलते हैं, ठीक है। टाइम डीके का मतलब क्या होता है, जैसे मान लो अगर दस ट्रेडिंग सेशन बाकी है, एट द मनी ऑप्शन लिया है, ठीक है, प्रीमियम दिया तीन सौ रुपया, दस ट्रेडिंग सेशन बाकी है, एट द मनी ऑप्शन लिया, प्रीमियम दिया तीन सौ रुपया, तो अगर आज एक्सरसाइज करेगा तो कितना रुपया मिलेगा, जीरो, क्योंकि ऑप्शन एट द मनी है, मतलब ये पूरा का पूरा क्या है, टाइम वैल्यू है, तो इसको डिवाइड करो दस से, तो मोटा मोटी हर दिन क्या होगा, अगर मान लो ऑप्शन का प्राइस, सॉरी, अगर मान लो शेयर प्राइस नहीं हिलेगा ना, तो ये हर दिन तीस तीस रुपए से कम होते जाएगा, ये हर दिन तीस तीस रुपए से कम होते जाएगा ऑप्शन का जो प्रीमियम का जो दाम है। क्यों? क्योंकि तीन सौ spread over a span of ten, ten, ten trading sessions. अब पहला दिन शेयर प्राइस मूव नहीं किया तो ऑप्शन का प्राइस क्या होगा, तीस रुपए से गल जाएगा, इसको गलना बोलते हैं, टाइम डीके बोलते हैं, ठीक है। दूसरा दिन क्या होगा, दोबारा से गल जाएगा, फिर मान लो बीच में सैटरडे संडे आ जाएगा तो थोड़ा ज्यादा गलेगा, गलना बोलते हैं। गलने का मतलब क्या है, आपका शेयर प्राइस चेंज नहीं हो रहा है, आपका शेयर प्राइस चेंज नहीं हो रहा है, बट आपका टाइम तो कम हो रहा है ना, टाइम कम हो रहा है मतलब टाइम वैल्यू कम हो रहा है। ये तो दस दिन का टाइम वैल्यू तीन सौ है, तो पांच दिन का टाइम वैल्यू कितना होगा, डेढ़ सौ, एक दिन का टाइम वैल्यू कितना होगा, तीस, एक घंटे का कितना होगा, तीस into one by for example seven, ठीक है ना। उस तरीके से ऑप्शन में टाइम डीके का फीचर होता है, लेकिन फ्यूचर में ऐसा कुछ नहीं होता है। ऑप्शन में टाइम डीके का फीचर होता है लेकिन फ्यूचर में ऐसा नहीं होता। क्यों? क्यों? फ्यूचर मतलब क्या, आगे का रेट, फ्यूचर मतलब क्या, आगे का रेट, ठीक है। ऑप्शन में, ऑप्शन में इंटरेस्ट रेट क्यों इंपैक्ट कर रहा है, सोचो पहले, ऑप्शन में इंटरेस्ट रेट क्यों इंपैक्ट कर रहा है। अब जैसे मान लो ऑप्शन मोटा मोटी इंटरेस्ट रेट उतना नहीं इंपैक्ट करता है, एक माइनर फैक्टर है, क्योंकि ऑप्शन जो होता है हफ्ता, दो हफ्ता, तीन हफ्ता, चार हफ्ता, पांच हफ्ता, एक महीना, दो महीने का होता है, तो उसमें बहुत ज्यादा फर्क नहीं आएगा। ये जो मैंने बनाया है ना, बेसिकली मैं ये बोलता हूं ऑप्शन का जो प्राइस है, ऑप्शन का जो प्रीमियम है, वो फंक्शन है ये सारे वेरिएबल्स का। ऑप्शन का जो प्राइस है वो फंक्शन है ये सारे वेरिएबल्स का। अगर शेयर, मैं बोलता हूं शेयर प्राइस में अगर चेंज होगा, शेयर प्राइस में अगर चेंज होगा तो ऑप्शन के प्राइस में कितना चेंज होगा। शेयर प्राइस का जो बेसिकली शेयर का जो वोलेटिलिटी है अगर उसमें चेंज आएगा तो ऑप्शन के प्राइस में कितना चेंज आएगा, ठीक है। उसके बाद में अगर टाइम में चेंज आएगा, टाइम टू मैच्योरिटी अगर चेंज होगा तो ऑप्शन के प्राइस में कितना चेंज आएगा। एंड इंटरेस्ट रेट, अगर इंटरेस्ट रेट में चेंज आएगा तो ऑप्शन के प्राइस में कितना चेंज आएगा। ये सारे वेरिएबल्स को हम लोग को स्टडी करना है जो कि ऑप्शन Greeks बोलते हैं, ठीक है। अब एक चीज समझना, ये कॉपी करो पहले एक बार।
ठीक है, ध्यान देना, हम लोग ये पढ़े थे इलेवन ट्वेल्व में, y is equal to f x, y is a function of x। अब मैं बोलता हूँ y is not only a function of x, ये x1, x2, x3, dot dot xn बहुत सारे वेरिएबल्स का फंक्शन है। अब मैं क्या करूंगा, मैं जब सेंसिटिविटी एनालिसिस का मतलब समझो, सेंसिटिविटी एनालिसिस क्या होता है कि भाई बाकी सब चीज को कांस्टेंट रखेंगे और अपने क्या है ना एक एक करके वेरिएबल को शॉक करेंगे। शॉक करेंगे मतलब उसको एडवर्स डायरेक्शन में टेन परसेंट चेंज करेंगे और ये देखेंगे कि भाई y पे कितना इंपैक्ट आ रहा है, मेरा जो रिस्पॉन्स वेरिएबल है उस पर कितना इंपैक्ट आ रहा है, ठीक है। तो बेसिकली अभी अपने को यही सब स्टडी करना है कि भाई शेयर प्राइस में चेंज होगा तो ऑप्शन के दाम में कितना चेंज होगा, बेसिकली वोलेटिलिटी में अगर चेंज होगा तो ऑप्शन के दाम में कितना चेंज होगा। वोलेटिलिटी इंडिया में मेजर होता है, इंडिया विक्स बोलते हैं, इंडिया वोलेटिलिटी इंडेक्स बोलते हैं, इंडिया विक्स से मेजर होता है, ठीक है। अब एक चीज ध्यान देना, सबसे पहला अपने शेयर प्राइस का बात करते हैं, ठीक है। डेरिवेटिव टॉपिक का नाम है, डेरिवेटिव मतलब क्या है, which derives its value from some underlying asset. तो अंडरलाइंग एसेट क्या है, शेयर प्राइस है। तो शेयर प्राइस में अगर एक रुपए का चेंज होगा, बेसिकली ये कुछ नहीं है, ये डी वाई डी एक्स है, डी वाई डी एक्स है, ठीक है। डी वाई डी एक्स का मतलब क्या होता है, एक्स में अगर छोटा चेंज होगा तो वाई में कितना चेंज होगा। सबसे पहला जो अपना ऑप्शन का जो ग्रीक है वो है Delta. क्या नाम है इसका, Delta. Delta का मतलब क्या है, Delta का मतलब क्या है, अगर शेयर प्राइस में एक रुपए का चेंज आएगा तो ऑप्शन के प्राइस में कितना चेंज आएगा, ठीक है। इसको हम लोग बोलते हैं, इसको हम लोग बोलते हैं Delta का मतलब क्या होता है, ऊपर में आएगा, फॉर Example अगर हम लोग मैथमेटिकल में लिखें डेल एफ एस टी, ध्यान देना मैं वापस सब चीज बताऊंगा, बाय डेल एस टी। अब मेरे बात ध्यान सुनो, एफ एस टी मतलब क्यों, क्योंकि ऑप्शन क्या है, ऑप्शन क्या है बताओ, ऑप्शन क्या है, वो फंक्शन है ना, किस चीज का फंक्शन है, एस टी का फंक्शन है, तो इसलिए डेल, डेल मतलब क्या, पार्शियल डेरिवेटिव। पार्शियल डेरिवेटिव का मतलब क्या, अभी जब अपने Delta का कर रहे हैं तो बाकी सब चीज को क्या अज्यूम करेंगे, कांस्टेंट अज्यूम करेंगे, ठीक है। कॉपी करिए इसको।
जैसे इसको हम लोग ऐसे भी एक बार लिख सकते हैं, जैसे देखो बहुत बार ना आपके मैट में ऐसा लिखता है एफ टी एस टी लिखता है, एफ टी एस टी मतलब टाइम और, अ, शेयर प्राइस दोनों का फंक्शन बना दिया है। आप इसको ऐसे भी लिख सकते हो, del F del S T. Del F del S T मतलब क्या है? एफ का मतलब क्या है? डेरिवेटिव। एफ का मतलब क्या है? डेरिवेटिव, Call Put जो भी। एफ का मतलब होता है डेरिवेटिव एंड एस टी मतलब क्या है? शेयर प्राइस। एस टी मतलब क्या है? Share price. Why del? Partial derivative है। डेल का मतलब क्या होता है? पार्शियल डेरिवेटिव है। बाकी सब चीज को क्या रख रहा हूं? कांस्टेंट। बाकी सब चीज को मैं क्या रख रहा हूं? कांस्टेंट। ठीक है, अब मेरे बात को ध्यान सुनो, इसका मतलब पहले लिखो, नोट में लिखो। अगर, अगर शेयर प्राइस में एक रुपीस का चेंज आएगा तो ऑप्शन प्राइस में कितने का चेंज आएगा? सर Futures में टाइम वैल्यू क्यों नहीं आएगा? Futures में बेटा, फ्यूचर में क्या होता है? ऑब्लिगेशन होता है। फ्यूचर में क्या होता है? इट्स अ फॉरवर्ड कमिटमेंट, तो वहां पर time value does not make sense ना। फ्यूचर में मान लो जो भी होगा पॉजिटिव नेगेटिव आपको ओबे करना पड़ेगा, बट यहाँ पर इट्स दी रिवर्स केस। यहाँ पर आपके पास में एक हक है, आप चाहो तो कर सकते हो, नहीं भी कर सकते हो, और उसी चीज का आप दाम पे कर रहे हो। तो यहाँ पर वोलेटिलिटी प्रीमियम का बहुत बड़ा खेला है। ठीक है, option is totally a volatility game, क्योंकि आप एक चीज समझो, अगर वोलेटिलिटी बढ़ता है और आपके नेगेटिव में मूव करता है तो फॉरवर्ड में क्या होगा, आपको नुकसान होगा, Futures में आपको नुकसान होगा, बट यहाँ आपका लॉस इज लिमिटेड। ठीक है, अब एक चीज समझना, कॉल मैंने बोला, ये देखो Delta का एक और बेसिक फॉर्मूला पहले समझना। मैं यहां पर बोलता हूं change in option price by change in share price. ठीक है, ध्यान सुनो, हम बोलता है Delta है 0.4, इसका मतलब क्या है पहले ये समझो। शेयर प्राइस में अगर एक रुपए का चेंज होगा तो ऑप्शन के दाम में 0.4 का चेंज होगा, पहले ये लिखो।
समझा आप तुम लोग? हाँ, एंड एक और चीज समझना, एक और चीज समझना, अभी जस्ट थोड़ा देर पहले ही हम लोग क्या किए थे, पुट कॉल पैरिटी किए थे। हाँ, पुट कॉल पैरिटी में क्या किए थे, C zero plus K E to the power minus delta T is what, P zero plus S zero. अब मैं क्या कर रहा हूं, सबको शेयर प्राइस से डिफरेंशिएट कर रहा हूं, सबको शेयर प्राइस से डिफरेंशिएट कर रहा हूं। देखो इधर देखो, तो यहाँ पर ये क्या आएगा, Delta of Call प्लस, यहाँ पर तो शेयर प्राइस है ही नहीं, ये तो Delta है, तो ये पूरा चीज क्या है, ये पूरा चीज क्या है, कांस्टेंट, तो ये जीरो आएगा। शेयर प्राइस का शेयर प्राइस के रेस्पेक्ट में derivative D D X of X क्या होता है, वन, एंड यहाँ पर आएगा Delta पी प्लस वन। समझा? तो ये वाला अपना फॉर्मूला बन गया दोनों के बीच का, दोनों के बीच का फॉर्मूला क्या बना, delta of call minus delta of put is what, one. Copy कर लीजिए इसको। कुछ नहीं किया आपने, डिफरेंशिएट किए शेयर प्राइस से। शेयर प्राइस से डिफरेंशिएट करने से क्या आएगा, देखो मैं बोलता हूं शेयर प्राइस में अगर एक रुपए का चेंज आएगा तो कॉल ऑप्शन में कितना का चेंज आएगा, that is delta of call. Share price में अगर एक रुपए का चेंज आएगा तो पुट प्राइस में कितना का चेंज आएगा, that is delta of put. Share price में अगर चेंज आएगा तो शेयर प्राइस में कितने का चेंज आएगा, एक ही होगा ना, वो तो वन ही होगा, ठीक है। एंड शेयर प्राइस में अगर चेंज आएगा तो जो अपने कैश रखे उसमें कितने का चेंज आएगा, जीरो। मान लो रिलायंस तीन हजार का चार हजार हो गया, आपके घर पे हजार रुपए था तो कितने का चेंज आएगा, जीरो ना, ठीक है। अब एक बात बताओ, अगर कॉल का Delta है जीरो पॉइंट फोर तो पुट का Delta क्या होगा, जल्दी जल्दी बताइए। हाँ तक ढंग से करो, जीरो पॉइंट फोर माइनस वन है ना, जीरो पॉइंट फोर माइनस वन है। Delta of call is what, delta of put को उधर लेके जाओ, delta of call minus one होगा ना, तो जीरो पॉइंट फोर माइनस वन है, फॉर्मूला में डालो। कॉल का Delta मैं बोल रहा हूं, delta of call is zero point four, तो delta of put is what, minus zero point six. ये माइनस क्यों आ रहा है पहले ये सोचिए, क्योंकि शेयर प्राइस अगर बढ़ता है तो पुट का दाम क्या होगा, गिरेगा ना। सोच के देखो, शेयर प्राइस बढ़ रहा है, बढ़ रहा है तो पुट के लिए तो एडवर्स हो गया ना। शेयर प्राइस बढ़ रहा है तो पुट का दाम तो गिरेगा, शेयर प्राइस बढ़ रहा है तो कॉल का दाम बढ़ेगा, क्योंकि कॉल में क्या है, ऊपर जाने से डिफरेंस आएगा, पुट में क्या है, नीचे जाने से डिफरेंस आएगा, बट जा रहा है शेयर ऊपर तो इसलिए पुट में माइनस है, ठीक है।
मान लेते हैं Delta of Call अपने को दिया हुआ है 0.3, सो Delta of Put कितना आ रहा है? माइनस 0.7। इसका मतलब क्या है पता है? अगर शेयर एक रुपए से ऊपर जाएगा ना तो पुट का दाम 0.7 से नीचे आएगा। सिंपल है ना, लिखो इसको। If share price increases by rupee 1, put price goes down by 0.7. एक चीज समझो, ये वाला हो गया ना, ठीक है। एक चीज समझो, स्ट्राइक प्राइस मान लो है 500, ठीक है, स्पॉट चल रहा है 1000, तो ये कौन सा हुआ? Out of the money, in the money, at the money, क्या है ये? कॉल का बात कर रहे हैं, कॉल का क्या है ये, पहले तो ये बताओ। अगर स्ट्राइक प्राइस है 500 और स्पॉट चल रहा है 1000, तो ये क्या है? इन द मनी है, ठीक है। इन द मनी के केस में अब मैं आपको एक चीज समझाता हूँ। मान लेते हैं स्पॉट में आपका जो ऑप, सॉरी, पहले ये लिख लो, ऑप्शन का जो प्रीमियम है, ठीक है, ऑप्शन का प्रीमियम किससे कम नहीं हो सकता, आप ये बताओ। ऑप्शन का प्रीमियम किससे कम नहीं हो सकता है? ऑप्शन का प्रीमियम किससे कम नहीं हो सकता? अगर आज एक्सरसाइज करेंगे तो कितना रुपया मिलेगा? अगर आज एक्सरसाइज करेंगे तो कितना रुपया मिलेगा पहले ये बताओ। 500, तो ऑप्शन का प्राइस 500 से तो कम हो ही नहीं सकता है, तो अपने ऑप्शन का प्रीमियम को मान लेते हैं 600। अब इस 600 का ब्रेकअप दो, 500 है अपना इंट्रिंसिक वैल्यू और 100 अपना कितना है टाइम वैल्यू, ठीक है। अब एक चीज समझना, मैं बोलता हूँ स्पॉट चेंज हुआ 1000 से 1100, ठीक है, दो दिन में, तो ऑप्शन का जो प्रीमियम आएगा ना वो मोटा मोटी आपका 690 के आसपास आएगा। क्यों? क्योंकि एक तो 100 रुपए से बढ़ा है, in the money, in the money, deep in the money, deep in the money मतलब बहुत ज्यादा ऊपर है। Deep in the money call का जो रेट होगा, रेट जो Delta होगा वो 1 होगा ना, क्योंकि वो तो पूरा शेयर की तरह बिहेव करेगा।
डीप इन द मनी जो कॉल होगा वो किसकी तरह बिहेव करेगा, शेयर की तरह बिहेव करेगा, ठीक है। यही मान लो अगर आपका स्पॉट मैं बोलता हूं 500 के आसपास में है, तो ये क्या हो गया, at the money. At the money का जो Delta होता है वो मोटा मोटी पॉइंट फाइव होता है। और यही मान लो स्पॉट को मैं बोलता हूं 200 है, तो आउट ऑफ द मनी जो है ना, ये इसका मोटा मोटी मोटा मोटी जो आपका Delta होगा वो पॉइंट थ्री के आसपास होगा, पॉइंट थ्री या फिर पॉइंट टू के आसपास होगा। क्यों मैं आपको बता रहा हूं, सारा प्रोबेबिलिटी का खेला है। 200 के बाद पहले तो वो 500 जाएगा, 300 ऊपर ने अपना अपना जो शेयर प्राइस है वो ढाई गुना होगा, ढाई गुना होगा, फिर उसके बाद अगर ऊपर जाएगा तो इन द मनी होगा, तो फिर एक्सरसाइज करके मतलब है। तो क्या प्रोबेबिलिटी लगता है आपको, अगर मान लो एक महीने का भी टाइम पीरियड लेते हैं तो क्या प्रोबेबिलिटी लगता है कि आपका शेयर ढाई गुना हो जाएगा? तो इसीलिए इस चीज का जो Delta है वो कम होगा। एट द मनी जो है, जो 500 पे ट्रेड हो रहा है, अब क्या है इस केस में क्या होगा, बोलेगा जैसे ही हल्का सा बढ़ेगा इन द मनी हो गया, एट द मनी तो हल्का सा भी बढ़ते ही तो इन द मनी हो गया, तो इसीलिए इस समय आपका Delta होगा पॉइंट फाइव, और जो ऑलरेडी इन द मनी है वो तो पूरा शेयर की तरह बिहेव करेगा, इसलिए इसका, इसका जो Delta होगा वो वन होगा। इन द मनी होता है तो उसका Delta मोटा मोटी वन होता है, एट द मनी का Delta मोटा मोटी पॉइंट फाइव पॉइंट सिक्स होगा, एंड कुछ लिखो मत, और आउट ऑफ द मनी का जो Delta होगा वो मोटा मोटी पॉइंट टू पॉइंट थ्री होगा। बट पॉइंट टू भी कैसे, अब चीज समझो। और एक चीज देखो, जैसे मान लो अपने एक्स जो लिए स्ट्राइक प्राइस जो लिए वो अपने लिए 500 और शेयर प्राइस अपना जो चल रहा है वो हंड्रेड रुपीज चल रहा है, ठीक है। तो इसका जो Delta of Call होगा वो मोटा मोटी कितना होगा, पॉइंट वन। पॉइंट वन का मतलब क्या है, शेयर प्राइस अगर 100 से 200 हो जाएगा ना, 100 से अगर 200 हो जाएगा तो आपका फॉर एग्जांपल कॉल का जो दाम था वो था आ, तीन रुपया, कॉल का जो दाम था मान लेते वो तीन रुपया था, ठीक है। अगर कॉल का दाम तीन रुपया है तो डबल हो गया ना, मतलब कितना से बढ़ गया, 100 से। तो अगर 100 का 200 होगा तो Delta ऑफ न्यू कॉल कितना हो जाएगा, सॉरी नया जो प्राइस है वो कितना हो जाएगा। पहले तो चेंज बताइए कितना का चेंज है, हंड्रेड का चेंज है, तो हंड्रेड का जो चेंज है इसको अपने मल्टीप्लाई करेंगे पॉइंट वन से, मतलब ऑप्शन में कितने का चेंज आएगा, दस रुपए का चेंज आएगा। पहले दाम कितना था तीन रुपया, टोटल कितना हो गया तेरह रुपया, समझा। अब जैसे ही ये सौ से दो सौ हो गया तो अब पांच सौ के हल्का करीब हो गया ना, तो आपको क्या लगता है Delta पॉइंट वन ही रहेगा ना पॉइंट वन फाइव हो जाएगा, पॉइंट वन फाइव हो जाएगा। अब जैसे मान लो दो सौ का तीन सौ हो गया तो सौ से बढ़ा तो सौ इंटू मान लेते हैं जीरो पॉइंट वन फाइव, तो कितना हो जाएगा पंद्रह, और पहले कितना था तेरह, अब कितना दाम हो जाएगा अट्ठाईस। अब तीन सौ हो गया, अब तीन सौ हो गया ना, अब अब तीन सौ का मान लो चार सौ हो जाता है, तो अब जब तीन सौ हो गया तो आपको क्या लगता है Delta कितना होगा, पॉइंट टू या फिर पॉइंट टू फाइव। समझ रहे Delta कैसे धीरे धीरे जैसे आप आउट ऑफ द मनी से इन द मनी जाओगे तो Delta क्या होगा, बढ़ेगा, Delta बढ़ेगा ना। तो लिखो लिखो As S increases, delta of call increases. That is, call premium increases at a increasing rate. So delta of call will lie between 0 and 1 depending upon the moneyness of the option. ठीक है, Notes कंटिन्यू करेंगे। इसके बाद लिखना delta of put, it lies between minus 1 and 0. Intuitively, it's better to drop the negative sign, and if you do that, comma, put delta can also be felt. Put delta can also be felt via moneyness. Out of the money put, लिखो, out of the money put.
Low delta of put से 0.25 actually minus 0.25 is high. मेरा बात पहले समझ लेना, फिर हम आगे डिक्टेट कराएँगे। ध्यान से सुनो, मैं यहाँ पर क्या बोल रहा हूँ, हम लोग जब बोलते हैं मान लो शेयर प्राइस बढ़ रहा है, शेयर प्राइस बढ़ेगा तो पुट, शेयर प्राइस अगर बढ़ रहा है तो put will become what, less valuable, and call will become what, more valuable, ठीक है। तो put will become less valuable, इसका मतलब क्या है कि अगर शेयर प्राइस में आप चेंज होगा ना तो पुट में कम चेंज होगा कंपैरेटिवली। तो वही लिखा है out of the money put, out of the money put में लिखा है low delta of put. Low delta का मतलब क्या होता है, 0.25, बट एक्चुअल में पुट का जो Delta होगा वो माइनस वन से जीरो के बीच में लाई करेगा। मैथमेटिकली अगर तुम देखेगा ना तो वो चीज बढ़ता है, चीज समझो, मैथमेटिकली अगर तुम देखेगा तो वो चीज बढ़ेगा, बट लॉजिकली सोचना पड़ेगा तुम लोग को। मैं जब बोलूँगा ना पुट का Delta लो, तो लो का मतलब ये नहीं है कि वो माइनस पॉइंट टू से माइनस पॉइंट थ्री जाएगा, चीज समझो, वो माइनस पॉइंट टू से माइनस पॉइंट वन जाएगा। बोलने का मतलब ये है, देखो मान लेते हैं यहाँ पर, मान लेते हैं यहाँ पर एक्स तुमको दिया हुआ है 500, ठीक है, एक्स तुमको दिया हुआ है 500। अब हम लोग बात करते हैं Delta of Put का, मान लेते हैं यहाँ पर है माइनस जीरो पॉइंट फाइव। इसका मतलब क्या है, शेयर प्राइस अगर एक रुपए से बढ़ेगा तो पुट का जो प्राइस है वो पॉइंट फाइव से घटेगा, ठीक है। 500 से ये हो गया 600, तो Delta of Put तुमको क्या लगता है क्या हो जाएगा, सोच के बताना, Delta of Put क्या हो जाएगा। आउट ऑफ द मनी तो हो ही गया है, आउट ऑफ द मनी तो हो ही गया है, ठीक है, बट Delta of Put क्या होगा, गिरेगा ना। अब देखो गिरने का मतलब तुम लोग क्या सोचेगा, सर हम लोग इसको माइनस पॉइंट सिक्स कर देते हैं, बट ऐसे नहीं गिर रहा है। गिरने का मतलब क्या है, कितना होगा, माइनस जीरो पॉइंट फोर होगा, वही लिखवाया है। लो Delta of Put से point two five, actually minus point two five is high, when you comparing it to minus one it's high. Exam में गलती मत कर देना, ठीक है। इज इट क्लियर? कॉपी करो इसको। फिर इसके बाद लिखना at the money put, delta of put is equivalent to 0.5।
actually minus 0.5। फिर आएगा in the money put, high delta of put से 0.8, actually low that is minus 0.8। अब एक चीज और लिखना, लिखो, as S rises delta of put falls. इसके लिए लिखना dangerous in the exam. Why it is dangerous in the exam? Why it is dangerous in the exam? Because mathematically क्या होगा बताइए? It rises से minus point four to minus zero point. ये सबको समझ में आया? बोलो, हाँ बोलो। 2 मिनट का ब्रेक, रीड करो पहले यहां तक।
एक चीज समझना, इसका मतलब तुम लोग सब ये तो एक्सेप्ट कर लिया है कि Delta कांस्टेंट नहीं है, माने Delta चेंज हो रहा है डिपेंडिंग ऑन द मनीनेस। तो इसीलिए Delta के केस में हम लोग को सेकेंड ऑर्डर जाना पड़ता है। शेयर प्राइस में अगर चेंज होता है, शेयर प्राइस में चेंज होता है तो उससे Delta में जो चेंज होता है सेकेंड ऑर्डर, शेयर प्राइस में अगर चेंज हो रहा है तो उससे Delta में जो चेंज होगा that is Gamma.
ठीक है, क्योंकि विद टाइम Delta चेंज हो रहा है ना, जैसे जैसे शेयर प्राइस चेंज हो रहा है वैसे वैसे Delta चेंज हो रहा है। एक चीज समझना, मैंने आपको एक Example दिया, एक्स जो हमारा स्ट्राइक प्राइस है वो मान लो 500 है, ठीक है। अरे ये सब अगर किसी को बता देगा ना, तुम्हारा पैर को धोएगा पहले और फिर इसको चूम के चला जाएगा, ठीक है। मैंने जो कोई भी क्वालिफिकेशन किया हो, CA, CFA, FRM, MBA in finance, double degree, बता देगा ना, वो बोलेगा बाप रे बाप, नहीं आता है, नहीं, कोई नहीं सिखा सकता ये सब चीज। एक्स 500 है, ठीक है, स्ट्राइक प्राइस। अब एक चीज समझो, मान लेते हैं शेयर प्राइस हमारा चल रहा है 100, ठीक है, एंड जो Delta of Call हमारा चल रहा है वो चल रहा है 10 रुपया, ठीक है, sorry delta, I am really sorry, confuse हो गया, एक मिनट। कॉल का जो दाम चल रहा है वो चल रहा है 10 रुपया एंड Delta of Call चल रहा है 0.15, ठीक है। Option premium and delta is both two different things. अब शेयर प्राइस मान लो 100 से 200 हो जाता है, तो कितना से चेंज हुआ शेयर प्राइस? 100 रुपए से, 100 रुपए से चेंज हुआ तो Delta कितना बोलता है? 0.15। माने ऑप्शन के प्रीमियम में कितने का चेंज आएगा? 15 रुपए का आएगा। तो नया जो हमारा कॉल ऑप्शन का प्रीमियम होगा वो कितने का होगा? 25 का होगा। अब since now 200 is more closer to the strike, the delta should also change. तो Delta कितना हो जाएगा? मोटा मोटी मान लो 0.2, मान लेते हैं 0.2। अब ये 200 से आपका हुआ 300, फिर 100 का चेंज हुआ, बट अब ऑप्शन प्रीमियम में कितने का चेंज होगा? 20 रुपए का। तो कॉल कितना हो जाएगा? 45। फिर मान लो 100 रुपए का चेंज आता है, तो अब आप, अब जो पहले माने जब 300 हुआ तब आपका जो Delta चल रहा था मान लेते हैं 0.3, तो अब जो 100 रुपए का चेंज आया वो कितने का आएगा? 30 का चेंज आएगा, मतलब कॉल कितना हो जाएगा? 75। और अब मान लो Delta हो गया 0.4, ठीक है। अब 400 से मान लो 500 हो गया, तो आपका कॉल का कितना हो जाएगा? 40 से बढ़ेगा ना, 100 रुपए का चेंज आया और Delta है 0.4, तो 40 से बढ़ेगा, तो 75 प्लस 40 कितना हो जाएगा? 115। तो कॉल का प्राइस हो गया 115 एंड अब एट द मनी हो गया ना, सो Delta of Call कितना हो जाएगा? 0.55 अप्रोक्सीमेटली।
समझा? बोलने का मतलब ये है कि रेट ऑफ चेंज, देखो ना वही तो हुआ ना, पहला 100 जब बढ़ा, जब पहला 100 बढ़ा तो चेंज कितने का आया? 15 का। फिर जब दूसरा 100 बढ़ा तो चेंज कितने का आया? 20 का। फिर जब तीसरा 100 बढ़ा तो चेंज कितने का आया? 30 का। फिर जब 100 बढ़ा तो रेट की चेंज कितने का आया? 40 का। तो 15, 20, 30 और 40। ये समझ में आया तुम लोग को? बोलो, ये समझ में आया? यही है गेम, ठीक है ना। अब लिखो, सबसे पहले लिखना delta, del F del S T, the rate of change of the derivative price with the share price. Gamma, delta का नोटेशन ऐसा होता है, Delta, Gamma का ऐसा होता है, this is del two F del S T square. The change of delta with the share price. एक बात बोले, what is desirable? मान लो आपको एक, आ, एक चीज समझो, आपका जो portfolio है अगर उसमें शेयर प्राइस चेंज हो रहा है तो Delta चेंज हो रहा है, ठीक है। Low gamma is desirable, low gamma is desirable. चीज समझो, Gamma लो है इसका मतलब क्या है? शेयर प्राइस अगर फ्लक्चुएट करेगा तो Delta में उतना चेंज नहीं आएगा, और Delta में अगर उतना चेंज नहीं आएगा तो आपको बहुत ज्यादा रीबैलेंसिंग नहीं करना पड़ेगा अपने portfolio में, ठीक है। ये हम लोग करेंगे, रिस्क फ्री strategies बोलते हैं, ठीक है। माने आपका जो portfolio है इसका Delta धीरे धीरे चेंज हो रहा है, ठीक है, बट अगर Gamma लो है, Gamma लो है मतलब Delta में उतना चेंज नहीं आएगा, और Delta में अगर उतना चेंज नहीं आएगा तो आपका portfolio में कॉस्ट कम लगेगा और रीबैलेंसिंग की दरकार कम पड़ेगी, ठीक है ना। ये भी लिखना नहीं है। इसके बाद लिखना Theta, Theta होता है टाइम का, इसका नोटेशन कुछ ऐसा होता है, this is del F del T. देखो यहाँ पर लिखे हैं टी, टी मतलब क्या, कितना टाइम हो चुका है। अब अगर हम लोग इसके हिसाब से देखेंगे तो टी अगर बढ़ता है, चीज समझो, टी अगर बढ़ता है मतलब कितना टाइम हो चुका है। देखो ये जीरो है, आ, ये है आपका टी वन, ये है आपका टी टू और ये है आपका टी। तो अगर अपने टी के हिसाब से देखते हैं तो टी जितना ज्यादा होगा, मतलब ये टी जैसे जैसे बढ़ेगा ना वैसे वैसे टाइम टू मैच्योरिटी कम होगा। टाइम टू मैच्योरिटी कम होगा इसका मतलब क्या है? टाइम, एक सेकंड रुको, टाइम टू मैच्योरिटी अगर कम होगा तो इसका मतलब क्या है सोचो ना। टाइम टू मैच्योरिटी कम है, टाइम टू मैच्योरिटी कम है मतलब मेरे फेवर में मूव करने का चांस ज्यादा है कि कम है? टाइम टू मैच्योरिटी अगर कम है, एक दिन है कंपेयर टू वन मंथ, तो मेरे फेवर में मूव करेगा इसका चांस क्या है, ज्यादा ना कम? कम। मेरे फेवर में मूव करेगा इसका चांस क्या है, ज्यादा ना कम? कम। ठीक है, बट दोनों अलग अलग चीज है, टी और टी माइनस टी, ये क्या है, कितना हो चुका है, और ये क्या है, कितना टाइम बाकी है। ठीक है ना, लिखो Theta में लिखो, change of derivative price with time, इसके बाद लिखना Vega, change of derivative price with volatility, Rho change of derivative price with risk free rate lambda change of derivative price with dividend rate. ठीक है, इसके बाद में अब मैं आप लोग को एक काम दे रहा हूं, ठीक है, आपको बताना है कि प्लस माइनस क्या होगा, ठीक है, ये लिख लेना डिविडेंड रेट। अब मैं आपको यहां पर दे देता हूं delta, gamma, theta, vega, rho और Lambda. कॉल है यहां पर और यहां पर पुट है, ठीक है। आपको क्या करना है, जैसे मैं एक आपको करके दिखाता हूं, Delta है तो अगर शेयर प्राइस बढ़ता है, Delta का Delta क्या है, शेयर प्राइस ना, तो अगर शेयर प्राइस बढ़ता है, शेयर प्राइस अगर बढ़ता है तो कॉल का Delta क्या होगा, बढ़ेगा, और पुट का Delta क्या होगा, गिरेगा। ये आपको बताना है, ठीक है। चलो चालू हो जाओ, बताओ। खाली Gamma नहीं होगा इसमें, सॉरी मैं Gamma भूल से दे दिया, ठीक है, Gamma नहीं होगा, Gamma छोड़ के बाकी सब होगा, सॉरी Gamma तो क्योंकि सेकंड ऑर्डर है ना इसीलिए, ठीक है। Theta में क्या होगा सोच के बताइए, Theta में क्या होगा, Theta में क्या होगा सोच के बताइए। Theta मतलब क्या, del F del T, T जितना ज्यादा होगा टी माइनस टी उतना ही कम होगा, टी जितना ज्यादा होगा मतलब टाइम जितना बढ़ेगा उतना ही टाइम टू मैच्योरिटी कम होगा, और टाइम टू मैच्योरिटी कम होगा मतलब कॉल हो चाहे पुट हो, दोनों ही केस में क्या होगा, मेरे फेवर में मूव करेगा, इसका चांस क्या होगा, कम।
Vega, वोलेटिलिटी अगर ज्यादा है तो Call Put दोनों में ही क्या होगा, बढ़िया है अपने लिए तो, तो ऑप्शन का प्राइस क्या होगा, बढ़ेगा। रो, रो मतलब क्या है, इंटरेस्ट रेट। मेरा बात सुनो, कॉल खरीदे क्योंकि पैसा बैंक में रखे हैं, कॉल खरीदे क्योंकि पैसा बैंक में रखे हैं, in the mean time interest rate बढ़ जाता है। यही अगर शेयर खरीद लेते तो पैसा बैंक में नहीं रहता, और पैसा अगर बैंक में नहीं रहता तो जो बढ़ा हुआ इंटरेस्ट रेट उसका मेरे को फायदा नहीं होता। तो रो के केस में क्या होगा, अगर इंटरेस्ट रेट बढ़ता है तो कॉल के केस में अपने को फायदा हो रहा है, क्योंकि शेयर तो खरीदे नहीं है ना, शेयर खरीदने का जो पूरा पैसा वो कहाँ रखे हैं, बैंक में। पुट के केस में सोचो, जो तुम बेच देता तो तुम्हारा पैसा बैंक में चला जाता, इंटरेस्ट रेट बढ़ता तो क्या होता, तुमको फायदा होता। लेकिन अभी तुम क्या किया, शेयर बेचा नहीं, तुम तो पुट खरीद लिया। मेरा मन होगा तो हम तुमको इतना दाम में बेचेंगे, नहीं तो नहीं बेचेंगे, तो वो तुमको इंटरेस्ट का नुकसान हो गया। Lambda, डिविडेंड रेट बढ़ जाता है, डिविडेंड रेट बढ़ जाता है, सोचो डिविडेंड रेट बढ़ जाता है, डिविडेंड रेट बढ़ जाता है तो एक बात बता रहे हैं, डिविडेंड रेट अगर बढ़ जाता है Lambda, ठीक है, तो कॉल में क्या किया, शेयर तो नहीं खरीदा, कॉल खरीदा। यही शेयर खरीद लेता तो क्या होता, जो बढ़ा हुआ डिविडेंड होता वो तुमको मिलता, लेकिन नहीं मिला तुमको तो सेम ब्याज मिल रहा है पैसा में। लेकिन पुट के केस में क्या होगा, शेयर तो बेचा नहीं, शेयर तो बेचा नहीं ना, शेयर तो रखा, शेयर रखा मतलब क्या हुआ, जो बढ़ा हुआ डिविडेंड है वो तुमको मिलेगा। Theta के लिए नोट लिखो, the greater the time to expiry, the greater the time to expiry, the more chance that the share price will move in the holder's favor, comma, with the downside loss again being capped. Thus, because time t works in the opposite direction to time to expiry t minus t, theta is usually negative for both a call and a put option. ठीक है, नेक्स्ट लिखना delta hedging. Delta hedging, delta hedge का मतलब क्या होता है? Delta जीरो। आपके portfolio में जो भी कॉन्स्टिट्यूएंट्स है सबका Delta जीरो है। मैं एक Example लेता हूं, ध्यान देना। मान लेते हैं कॉल का जो Delta है वो है 0.5, ठीक है। मैंने 100 शेयर बाई किया है, 100 शेयर बाई किया है मतलब शेयर का Delta होता है 1, ठीक है, एंड 200 कॉल सेल किया है तो 200 इंटू माइनस पॉइंट फाइव हो जाएगा ना, क्योंकि कॉल तो सेल किया है, सेल कॉल तो सेल किया है ना, कॉल सेल किया है इसका मतलब क्या है, ऊपर जाने से डिफरेंस जाएगा, कितना डिफरेंस जाएगा, 0.5।
अरे तुम लोग समझ नहीं रहे, कॉल सेल किया है, सेल कितना में किया है? फॉर Example सेल किया है चालीस में, ठीक है, शेयर प्राइस दस रुपए से बढ़ता है, शेयर प्राइस दस रुपए से बढ़ता है तो कॉल में कितने का चेंज आएगा? शेयर प्राइस दस रुपए से बढ़ता है तो कॉल में कितने का चेंज आएगा? दस इंटू पॉइंट फाइव। कॉल का Delta कितना है? पॉइंट फाइव ना। शेयर प्राइस में एक रुपए का चेंज आएगा तो कॉल में पॉइंट फाइव का चेंज आएगा। शेयर प्राइस दस रुपया से बढ़ता है तो कॉल का दाम कितना से बढ़ जाएगा? पांच रुपया से। जो चीज चालीस में खरीदा उसका दाम कितना हो जाएगा? पैंतालीस। तो तुम क्या किया, चालीस में तुम तो सेल किया है ना, तो तुम खरीदेगा कितना में, तो कितने का नुकसान हुआ? पांच रुपए का। यही समझाने का ट्राई कर रहा हूं, ठीक है ना। तो Delta अगर कर रहे हैं portfolio का तो सौ इंटू वन एंड दो सौ इंटू माइनस पॉइंट फाइव ना। दो सौ कॉल ऑप्शन बेचा है, कॉल ऑप्शन बाय करता तो आपके portfolio का Delta पॉजिटिव होता, ठीक है। तो यहां पर अल्टीमेटली नेट नेट कितना आ रहा है? जीरो आ रहा है ना। अब मैं आपको समझाता हूं जीरो कैसे आ रहा है। मान लेते हैं शेयर प्राइस बीस रुपए से बढ़ता है तो सौ शेयर लिया जिसमें बीस रुपए का आपको फायदा होगा, एंड दो सौ कॉल बेचा जिसमें आपको दस रुपए का नुकसान होगा। क्यों दस रुपए का नुकसान होगा बताइए जल्दी से, क्यों दस रुपए का नुकसान होगा बताइए जल्दी से। क्योंकि शेयर प्राइस में कितने का चेंज आ रहा है? बीस रुपए का, तो ऑप्शन के दाम में कितने का चेंज आएगा? दस रुपए का। एंड सिंस कॉल है, कॉल सेल है, कॉल सेल है तो ऊपर जाने से डिफरेंस जाएगा ना। अरे कॉल बेच दिया, कॉल बेच दिया जितना भी दाम में बेचा, तो अब खरीदेगा तो ज्यादा दाम में खरीदेगा ना, खरीदा ज्यादा में बेचा कम में, ठीक है। एक और Example देखिए, इसको कॉपी कर लो पहले, मैंने खाली ये वाला करना, अगर कॉल का Delta, मैं यहाँ पर ये सब मिटा देता हूं, ये सब का दरकार नहीं है, ठीक है, ये वाला खाली माइनस पॉइंट फाइव का मतलब समझो। माइनस पॉइंट फाइव का मतलब है कि कॉल का दाम बढ़ेगा, बट आपने तो सेल किया है ना, तो आपका portfolio में क्या चेंज आएगा? यहाँ पर या माइनस, यहाँ पॉइंट फाइव नहीं लिख के तुम सेल किया है ना, तो ये चीज याद रखो, सेल करने से यहाँ माइनस आएगा, ऐसे याद रख लो, ठीक है। अब नेक्स्ट देखो, पहले Notes लिखो, If delta of portfolio is zero, if delta of portfolio is zero, if delta of portfolio is zero, then the portfolio is instantaneously risk free. Delta P बोलते हैं, delta P zero, then the portfolio is then the portfolio is instantaneously risk free. इसको हम लोग Delta हेज्ड या फिर Delta न्यूट्रल भी बोलते हैं। अब इस चीज का मतलब लिखो, इंस्टेंटेनियसली रिस्क फ्री का मतलब क्या है? इंस्टेंटेनियसली रिस्क फ्री का मतलब क्या है? Means that if we know the value of the portfolio at time t, comma, then we can predict its value at time t plus dt with complete certainty. Risk free है portfolio क्योंकि Delta का रिस्क फ्री है portfolio क्योंकि portfolio का जो Delta है वो क्या है? जीरो। ठीक है, एक और Example देखो, तुम लोग को बताना पड़ेगा, ठीक है। जैसे मान लो Delta है 0.35, ठीक है, साढ़े तीन सौ कॉल सेल किए तो कितना शेयर बाय करेंगे?
साढ़े तीन सौ कॉल सेल किया मतलब पोर्टफोलियो का Delta भी क्या है? माइनस थ्री फिफ्टी इंटू कितना आता है बताओ ये? वन टू टू पॉइंट। तो क्या करेंगे इसमें? वन टू टू पॉइंट फाइव माने one two two point, assuming part sell part part shares buy करना अलाउड है, एस प्लस करेंगे। इससे क्या होगा? Plus one two two point five into one, क्योंकि शेयर का Delta वन होता है, तो मेरा रिजल्टिंग पोर्टफोलियो का Delta कितना हो गया? जीरो। क्लियर है? बोलो हाँ या ना। इसके बाद, इसके बाद हजार शेयर बाय किए हैं, Delta of Call है 0.6, तो क्या करना पड़ेगा बताओ? हम्म। तो अभी आपका पोर्टफोलियो क्या है? प्लस वन थाउजेंड पे खड़ा है, ठीक है। अब ध्यान से सुनना, आपको क्या करना है? माइनस वन थाउजेंड करना है ना, माइनस वन थाउजेंड करना है। एक का है पॉइंट सिक्स इंटू एन करेंगे, है ना, तो इससे आ जाएगा कितना कॉल सेल करना है, करो कितना? 166 नहीं है बेटा, one triple six point seven C minus. समझ गया ना मैं क्या बोल रहा हूं? हाँ पक्का? आज के लिए इतना ही करेंगे, कल इसको हम लोग कंटिन्यू करेंगे, ठीक है। अभी एक भी क्लास मिस मत करना एकदम, ठीक है। थैंक यू, कल सेम टाइम।